So hello this is Pradumn Kaurav and you are watching my channel जिसका नाम भी pradumn kaurav है। और यार आज का मेरा टॉपिक है कि ELIGIBILITY CRITERIA क्या है RUSSIA आने के लिए, मतलब ट्वेल्थ में कितने नंबर आना चाहिए, टेंथ में कितना आना चाहिए। सो हेलो, मैं सिक्स्थ ईयर मेडिकल स्टूडेंट हूँ orenburgstatemedicaluniversity में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार ELIGIBILITY CRITERIA यहाँ का ऐसा है कि तुम्हें बेसिकली एक तो नीट में नंबर आने चाहिए तुम्हारे, जो कि 150 एक बेसिक स्कोर मान लो, ठीक है। और मेरे से बच्चे पूछते भैया जनरल के लिए कितना है या ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए, फिजिकली हैंडीकैप्ड, फिजिकली हैंडीकैप्ड ओबीसी का कैसा है। तो भाई मैं इतना ही बोलूँगा, अगर तुम एससी एसटी या उससे नीचे हो तो 100 नंबर तुम्हारे लिए ठीक है, बट अगर तुम ओबीसी या जनरल कैटेगरी में हो तो हर साल के 150 मैं बोलूँगा ही, ठीक है। इतना जाता नहीं है, but 150 as a safe score है, 150 एज अ सेफ स्कोर है। तो 150 जो कि तुम्हारा एक बेसिक सा स्कोर है, ठीक है। बट इसके ऊपर नीचे भी ला सकते हो अगर तुम्हारे ज़्यादा आ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट एक जो क्वालिफाइंग स्कोर है वो तुम्हारा जै-, जै-, जैसे लास्ट ईयर का जो मैं बोल रहा हूँ वो 137 गया था जनरल के लिए, तो ठीक है। तो 150 ऊपर लाओगे तो तुम वैसे ही सेफ हो, अगर नीचे भी लिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर जनरल कैटेगरी का भाई 100 नंबर 120 ला रहा था उसको थोड़ा डेंजर में, तो सबसे पहली बात ये तुम्हें ध्यान रखना है। बात हो गई अब कि नीट दिया है कि नहीं दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे नीट देकर तुम आ रहे हो, ये एक ELIGIBILITY CRITERIA हो गया। दूसरा क्राइटेरिया है कि तुम्हारे ट्वेल्थ में हर किसी में भाई नंबर आने चाहिए, ठीक है। अब ट्वेल्थ में कितने मार्क्स होना चाहिए, पीसीबी का एग-, एग्रीगेट जो होता है वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो 50% एक जनरल जो कि यहाँ पे नॉर्मली जितने भी कॉलेज है वो 50% लेते हैं, बट जैसे मेरा कॉलेज है उसमें यार 60% है, ठीक है। कुछ कुछ है मेरे कॉलेज मतलब 50 वाले भी हैं, बट 60 ऐसा वो नहीं है, मतलब ऐसा नहीं कि उतना ही लाओगे तो है, बट हर कॉलेज का एक रहता है। जैसे कजान का है तो वहाँ पे यार 65% का है, मेरा कॉलेज है तो उसमें 50-60% तक चल जाता है, और बाकी जितने भी कॉलेज है वहाँ पे 50-55% इतना एक बेसिक स्कोर होता है, जो कि जनरल में, जनरल, जनरली जो तुम्हारा पीसीबी का एग्रीगेट होता है, ये पूरा का नहीं होता है कि इंग्लिश भी काउंट हो रहा है उसमें, फिजिकल एजुकेशन भी, वो नहीं है। पीसीबी का तुम्हारा होना चाहिए इतना, और पर्टिकुलर सब्जेक्ट का नहीं है कि उसमें इतने ही नंबर आने चाहिए तो ही है, एग्रीगेट है पीसीबी अपने ट्वेल्थ क्लास के जोड़ लेना, 50% से ऊपर आ रहे हो तो ठीक है। अब तीसरी बात है यहाँ पे कि विदाउट नीट आना चाहिए कि भैया दे के नीट आए। तो भाई ये चीज़ सबको पता है कि <clears throat> 2021 या 23 का जो एफिडेविट, 23 नहीं 21 का ही शायद आया था, उसमें लिखा हुआ है कि यार जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे आएँगे उनको नीट दे के ही आना है। तो मेरे से ये मत पूछा करो भैया विदाउट नीट आ सकते हैं क्या।
तो नीट दे के आओ अगर तुम्हें इंडिया में प्रैक्टिस करनी है, और विदाउट नीट भी तुम आ सकते हो, बट अगर तुम्हें इंडिया में प्रैक्टिस नहीं करनी है तो भाई यहीं रुको, एक्रेडिटेशन एग्जाम दो, गॉस का एग्जाम दो और यहीं सेटल हो जाओ। या तुम्हें यूएसएमएलई निकालना है तो उसके लिए तुम्हें विदाउट नीट चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आओ, जर्मनी जाओ, यूएसए जाओ, बट इंडिया नहीं जा पाओगे, ठीक है, ये है। बट विदाउट नीट आके यहाँ आ रहे हो, फिर यूएसएमएलई एग्जाम क्रैक करके यूएस जा रहे हो, उसके बाद इंडिया आ सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ये था। और चौथा एक और मैं चीज़ बता दूं कि बहुत लोग बोलते हैं भैया यूनिवर्सिटी के अंदर के आने के बाद मुझे चेंज करनी है यूनिवर्सिटी, तो इतना मान लो कि अगर चेंज करोगे यूनिवर्सिटी इस टाइम पे, जैसे हम लोग हैं तो हम कर सकते हैं, हम लोग के लिए कोई वो नहीं है, हम लोग एलिजिबल, एलिजिबल होंगे एमसीआई के साइड से। बट अगर तुम लोग यूनिवर्सिटी चेंज करोगे अभी तो भाई तुम्हारा क्या है कि मान्यता खत्म हो जाएगी, ठीक है। एक मान्यता होती है कि तुम फिर एमसीआई पेपर के लिए एलिजिबल नहीं हो, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना और उसके बाद तुम आ सकते हो। तो मेन ELIGIBILITY CRITERIA पे ही थी ये, अ, चीज़ें। और यहाँ पे जो भी सर्टिफिकेट आते हैं, ठीक है, वो सब ओरिजिनल होना चाहिए। अभी रिसेंटली मेरे से दो तीन बच्चों ने पूछा कि भैया मेरा ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट नहीं है। मैंने जो नाम वाली वीडियो डॉक्यूमेंट्स का बनाया था उसमें मेरे से पूछा गया था कि मेरा ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट गुम हो गया या ये है या वो है। और एक ने बोला था कि भैया डिजी लॉकर में है मेरा। तो भैया डिजी लॉकर चलता है इंडिया में, डिजी लॉकर सिस्टम यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे तुम्हारी मार्कशीट जमा होती है, ठीक है। तो जमा करवाने के लिए तुम उनको डिजी लॉकर में घुसा के नहीं दोगे वो चीज़, तो इतना समझो डिजी लॉकर वाला सिस्टम नहीं है यहाँ पे, तुम्हें ओरिजिनली चाहिए होगा। और कुछ लोग बोलेंगे भैया ओरिजिनल जैसे घूम गया है तो कैसे लाएं, तो भाई मेरा भी बहुत टाइम पहले घुमा था छोटे में, बट उस टाइम यार फा-, मतलब मम्मी पापा ने पता नहीं, पता नहीं कैसे किया था, स्कूल में जाके एक बार बोलना पड़ता है और कोर्ट में भी शायद एफिडेविट बनवाना पड़ता है, तो उसके चक्कर वो करवाओगे तो तुम्हारा सीबीएसई से एक और तुम्हारा वो आ जाएगा उसका डुप्लीकेट वाला वर्जन, तो वो भी चलेगा। ओरिजिनली होता है, स्टैम्प पेपर पे साइन होता है, बट ये प्रिंट आउट हो गया और ये जितने भी फालतू की चीज़ें ये मत करवाना क्योंकि ये यहाँ पे चलेगा नहीं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तुम्हारे इंडिया में भी एम्बेसी में जाएंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना। ELIGIBILITY CRITERIA पे ये वीडियो थी। Hope you like my video. बाकी अगर कोई डाउट हो और एडमिशन रिलेटेड क्वेरी हो तो मेरे दिए गए नीचे नंबर पे तुम मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, कॉलेज के बारे में या कुछ भी, वो मैं सब बता दूंगा। पूरी WhatsApp नंबर भी है मेरा, Instagram भी है, बट कोशिश करना WhatsApp पे करना क्योंकि सबको बता दे रहा हूँ रशिया में Instagram बैन है, तो मेरे को वीपीएन लगा के चलाना पड़ता है और मैं वीपीएन बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करता यहाँ पे क्योंकि बहुत टाइम लगता है वीपीएन से, तो मैं Instagram में बहुत लेट रिप्लाई देता हूँ। तो कोशिश ये करो कि मेरे को यहीं पे रिप्लाई कर दिया करो, कहाँ पे, या मैसेज कर दिया करो WhatsApp में, तो मैं फास्ट रिप्लाई दे सकूँ, ठीक है। तो ख़त्म करता हूँ। Like share and subscribe.